नमस्कार दोस्तों, मैं मंजू हल्द्वानी, उत्तराखंड से। दोस्तों, नए साल में पहली बार मैं आपको आज अपने फ्रंट गार्डन का ओवरव्यू दूँगी, अपने गार्डन में लगे हुए plants के नाम बताऊँगी और हमारा गार्डन नॉर्थ फेसिंग है तो मैं किस किस तरह से अपने गार्डन में फ्लावरिंग ले रही हूँ, हमारे गार्डन को खूबसूरत बना रही हूँ, उसी सब के बारे में बात करूँगी। दोस्तों, जैसा मैंने सबको बताया कि मेरा गार्डन जो है नॉर्थ फेसिंग है, यहाँ धूप की बहुत कमी है तो अपने गार्डन को उस तरह से अरेंज करके रखना पड़ता है बार बार री अरेंज करना पड़ता है, जिससे कि प्लांट चल सकें। अभी जो है जनवरी का महीना चल रहा है, नया साल है तो पहले देखिए मेरे सारे क्रोटन जो मेरे सारे फ्रेंड्स देखते हैं तो क्रोटन जो है मेरे कोई नहीं मरे हैं अभी विंटर तक, अभी सब सेफ़ चल रहे हैं। तो मेरा एक भी क्रोटन का प्लांट नहीं मरा है और सब तरह के क्रोटन को अभी मैंने सेव करके रखा है, क्योंकि ये जगह ऐसी है, यहाँ रोशनी मेरे गार्डन में भरपूर है, रोशनी की कोई कमी नहीं है, पर जो है धूप की कमी हो जाती है। एक निश्चित एरिया में ही धूप आती है तो वहाँ पर मैं अपने फ्लावरिंग प्लांट को अरेंज करती हूँ। तो यहाँ पर ऐसे प्लांट अरेंज करती हूँ जो शेड लविंग होते हैं, साथ ही बिना धूप के भी उनमें फ्लावरिंग होती है। तो वो वाले प्लांट मैं यहाँ अरेंज करती हूँ। जैसे देखिए, ये मेरी बिगोनिया देखिए, ये सारे मेरी हैंगिंग बास्केट पे जो है बिगोनिया की वैरायटी लगी हुई है। कुछ जो है इनकी लीफ की खूबसूरती के कारण लगाई जाती हैं और कुछ जो है छोटे छोटे फ्लावर आते हैं उसके कारण से लगाए। तो सारे मेरे यहाँ बिगोनिया के प्लांट लगे हैं। आज मैंने बिगोनिया में जो है अपने सभी प्लांट को पानी दे रखा है सुबह। तो इस तरीके से क्रोटन की डिफरेंट वैरायटी यहाँ पर अरेंज कर रखी हैं। साथ ही ड्रेसिना, ठंड ज़रूर है, ठंड में जो है प्लांट के कुछ कलर ऐसे होते हैं जो बहुत ठंड में ही निखर कर आते हैं। ये देखिए कितने कलर को अपने अंदर इसने ले लिया है। गर्मी में इनके पत्ते जल जाते हैं, पर रात के पाले से ये भी परेशान है, पर देखें जितनी जितनी ठंड बढ़ेगी इनके कलर उतने ही डार्क होते हैं। यहाँ पर मेरी जो है टाइगर रोज का प्लांट रखा हुआ है। टाइगर रोज के प्लांट में जब फ्लावरिंग हो गई थी तो मैंने जो है इसको थोड़ी छाया वाली जगह पर अरेंज कर दिया है। ये देखिए गिलाडिया कभी ख़त्म नहीं होने वाले फूल हैं मेरे गार्डन के। यहाँ पर विक्टोरिया ड्रेसिना है, दो कलरफुल क्रोटन के प्लांट ये हैं और साथ में जो है एक विक्टोरिया ड्रेसिना ये है। ये है बेहद हार्डी प्लांट जो कि बहुत कम केयर में चलता है। एक बार लगा ले आएँगे, आप लगा भी देंगे तो इतना डिवाइड होता है कि आपको इसका पॉट चेंज ही करना पड़ेगा और आपके पास अनेकों प्लांट बन जाते हैं। तो ये धूप और जो है थोड़ी सी छाया सभी जगह चल जाते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छी इसकी हेल्थ है, जैसे किसी के बाल हैं इतने घने बने हुए हैं। देखिए ये एक ये जो है ऑयल कैन है उससे बना रखा है, दूसरा इसी के ऊपर एक और बना रखा है। तो ये देखिए कितने अच्छी तरह चल रहे हैं सारे। इस एरिया को मैंने फूलों से अरेंज कर रखा है। फूल जो है गुलदावरी के मेरे यहाँ अच्छे खिल रहे हैं। तो तरह तरह की गुलदावरी के जो फ्लावर्स पे कलर आए हुए हैं, देखिए कितने सुंदर सुंदर। कुछ वैरायटी के फूल जो हैं अब खिल के ख़राब होने लग गए हैं, पर कुछ में अभी बहुत अच्छी फ्लावरिंग चल रही है। देखिए तो बहुत सुंदर लग रहे हैं। येलो कलर और ये कलर देखिए कितने सुंदर हैं। ये देखिए येलो कलर में देखिए।
रेड कलर अब कुछ थोड़े से हल्के हो गए हैं। इसके बाद दोस्तों मेरे पास यहाँ पर जो है मेरे परमानेंट प्लांट कलेक्शन है। तो परमानेंट प्लांट को मैं इतनी धूप जो है प्रोवाइड नहीं कर पा पा रही हूँ। तो ये जो है रात के पाले से ये है कि कोहरे से थोड़ी दीवार का सहारा होता है इनको। तो ये मेरे कई सालों से चलने वाले प्लांट हैं। यहाँ पर दरवाजे के पास ही जो है मैंने इंट्रेंस में जो है एक स्नेक प्लांट रखा है। फिर देखिए ये हमारे ड्रेसिना के प्लांट ही हो गए। ये बिगोनिया के जब खूब सारे कटिंग से तैयार हो जाते हैं तो इस तरह से तरह तरह के प्लांट जो है हम लगा लेते हैं। तो बिगोनिया के दो प्लांट यहाँ लगे हैं। साथ ही यहाँ पर जो है ये ficus लगे हुए हैं, ये ट्रायंगुलर ficus है, कुछ कुछ इसकी लीफ गिर रहे हैं। और देखिए ये देखिए star light ficus, star ficus और ये देखिए एक ड्रेसिना का खूबसूरत प्लांट ये है। और यहाँ देखिए ये फरकेरिया है। और फिर से देखिए सॉन्ग ऑफ इंडिया मुझे बहुत पसंद है, तरह तरह की इसकी वैरायटी मेरे पास है। यहाँ पर arreliya के मेरे चार प्लांट है, एक ये है और एक ये है और ये देखिए थोड़े थोड़े से पत्ते वर्ण हुए हैं और एक देखिए ये है। इनको ज़्यादा मैं डिस्टर्ब नहीं कर रही हूँ, बस कुछ दिन की प्रॉब्लम और है, कुछ दिन बाद तो ये अपने आप ही बहुत अच्छे हो जाएंगे। इसके बाद मेरी ये विंडो है, विंडो पर मैं जो है कुछ अपने डीआईवाई प्लांटर में plants लगा रखे हैं और कुछ जो है सिरेमिक पॉट्स में लगा रखे हैं। इस समय जो है इनमें बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं होती है, फिर भी देखिए ये डेफेनबेकिया के प्लांट जो है इस तरह के पॉट में अच्छे चल रहे हैं। और ये देखिए ये हाथी बना रखा है ऑयल कैन से ही, और ये देखिए ये सामान ले जाते हुए। यहाँ देखिए ये कितनी अच्छी हैन लग रही हैं। इस पर जो है ये फर्न है, ये एस्पेग्रस फर्न है। इस छोटी सी जगह को मैंने करीब बहुत सारे प्लांटर से सजा रखा है। तो बहुत सारे प्लांटर से देखिए इतनी हैवी ग्रोथ हो रही है कि इनको फिर से मुझे निकाल कर फरवरी के महीने में अलग करना पड़ेगा, कुछ और प्लांटर तैयार करने पड़ेंगे। और यहाँ पर जो है मेरे खुद की बनाई हुई हैंगिंग बास्केट है ये। ये बाजार से मैं बीस रुपये का पॉट लाई थी, फिर इससे जो है कई सालों से मेरी ये हैंगिंग बास्केट मेरे पास बनी हुई है। और स्पाइडर प्लांट यहाँ पर देखिए ये जो थोड़ी जगह बचती है इस पर मैंने खुद ही जैसे मतलब कि विंडो के जो लटकाने वाले एरिया होते हैं उनमें इस तरीके से प्लांटर लटका दिए हैं और इस पर भी फर्न की वैरायटी। ये परमानेंट प्लांट होते हैं। सर्दी जाने के बाद जो है जब आंखों को बहुत ठंडक की जरूरत होती है, शीतलता की जरूरत होती है, तो हरा रंग हमको प्रिय होता है, उस समय इसकी हरियाली आंखों को बहुत अच्छी लगती है। दोस्तों ये रबर प्लांट है, अगर आपके पास धूप वाली एरिया है तो वहाँ पर रखिए। हमारे पास इतना एरिया नहीं है कि सारे प्लांट उठा के मैं धूप में रख दूँ, तो ये एरिया भी सुनसान हो जाता है अगर यहाँ पर प्लांट नहीं हो। मुझे इतने सालों से इन जगहों पर प्लांट देखने की आदत बन गई है, तो ये रबर प्लांट मेरे पास इस तरह से लगे हुए हैं। ये देखिए फर्न की ही दूसरी वेराइटी है ये। ये मेरा एफीफाइलम कैक्टस या इसको ब्रह्म कमल भी कहते हैं, इसमें व्हाइट कलर का फ्लावर आता है, तो इसको भी रात के पाले से बचाने के लिए मैंने दीवार की साइड रख रखा है। ये देखिए मेरे फाइलोडर्म के क्या हाल हो गए हैं, इस समय जो है ठंड बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं, इसलिए इसको भी उठा के दीवार की साइड रख दिया है।
इस ठंड में ये प्लांट मेरा बहुत खुश है, इसको इंग्लिश आईवी कहते हैं और इसकी ग्रोथ देखिए आप। इसको ठंडा ठंडा मौसम पसंद होता है। इस जगह पर जहाँ पर ये रखा है, थोड़ी सी मतलब आधे घंटे के लिए करीब धूप इसको यहाँ पर मिल जाती होगी। एंट्रेंस में दोस्तों सर्दियों में जो है वेलकम करने के लगी हुई है फ्लेम वाइन, तो ये काफ़ी सुंदर लग रही है। इस एरिया में धूप आती है तो इस प्लांट, फ्लावरिंग प्लांट को धूप में ही अरेंज करना चाहिए। यहाँ पर मैंने टिकोमा की प्लांट की जो है पूरी कटिंग कर दी थी और सारे प्लांट ऐसे नहीं कि जो डोरमेंसी में गए हैं, सब में अच्छी ग्रोथ हुई है। जनवरी का महीना चल रहा है तो फरवरी आते ही तो इनमें फ्लावरिंग भी शुरू हो जाएगी, क्योंकि कोई भी मैं अब कटिंग करने की जरूरत नहीं है, बस पिंचिंग करने की जरूरत है मेरे को इस प्लांट की। जो जो नए सूट्स निकलेंगे उनमें पिंचिंग करूँगी। जो उसका नीचे का एरिया बचता है दोस्तों, उसमें घर में जब प्लांट तैयार करते हैं तो बहुत प्लांट हैं, ये आइस प्लांट लगा दिए हैं, कुछ दिन में ही इनमें फ्लावरिंग आ जाएगी। और ये देखिए मेरे जो तैयारी चल रही है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग होने वाली है मेरे यहाँ। ये देखिए एनवा क्राइसेंथेमम है, यहाँ पर डॉग फ्लावर हैं, देखिए बहुत सारे डॉग फ्लावर मैंने तैयार कर रखे हैं। अब मैं आपको अपने गार्डन के सेंटर में लाई हूँ, तो सेंटर में जो है यहाँ पर मेरा इन कोलियस ने बहुत साथ निभाया। पूरी सर्दी जब गार्डन में कुछ भी ऐसी चीज़ यहाँ पर धूप हुई नहीं तो देखने ये कोलियस मेरे अच्छे चले। अब मैं इनको कुछ दिनों के बाद पूरा यहाँ से कट करके इन जगहों पर जो है छोटे-छोटे इनके सूट छोड़ दूँगी, जिससे कि ग्रोथ हो जाए इनमें बाद में, और इन जगह पर एनोक्राइसेंथेमम लगा दूँगी, क्योंकि कुछ दिनों के बाद थोड़ी सी धूप यहाँ पर आ जाएगी। तो उसके बाद जो है वो ग्रोथ करेंगे और ये जब तक वो एनोक्राइसेंथेमम ख़त्म होंगे फिर मेरे ये प्लांट जो है गर्मी में साथ दे देंगे। ये देखिए सीड से गिरे हुए कितने सुंदर गेंदे के प्लांट हैं, बहुत ही प्यारे फूल आए हुए हैं सभी में, देखिए कितने प्यारे कलर हैं। और ये देखिए कितने बड़े-बड़े फूल हैं इनमें। ये देखिए पॉइंसेटिया बॉल प्लांट कितना सुंदर, इसकी कितनी अच्छी हैवी ब्लूमिंग होती है। और ये देखिए मेरा thuja का प्लांट बहुत सुंदर परमानेंट प्लांट। और यहाँ देखिए ठंड में जैसा कि मैंने कहा कलरफुल पत्ते वाले प्लांट भी जो हैं अपने कलर निखार देते हैं। देखिए इनमें फूल भी आए हैं और पत्ते कलर देखिए। और ये देखिए दोस्तों, इसे कहते हैं हॉलीकॉर्निया रोस्ट्राटा, इस पर एक स्टिक से लटकेगी, उस पर फूल आते हैं। तो ये अब बस सीजन आने वाला है, इनकी केयर अब शुरू कर देंगे हम। और यहाँ पर मेरा एरिका पाम, ये मेरा पेंसिल कैक्टस है। और ये देखिए इसे कहते हैं जूनिपर, गोल्डन साइप्रस है ये। और ये thuja की वैरायटी है। और ये देखिए इसने अभी पत्ते नहीं गिराए हैं ज़्यादा। तो ये है हमारा एकलिफा कॉपर कलर वाला। और स्नेक प्लांट की मून साइन स्नेक प्लांट देखिए, ये गोल्डन बुश प्लांट, ये arreliya है, ये वाटरमेलन प्लांट है। रसेलिया अब कुछ दिन में ही बाहर आने वाली है इनके ऊपर। यहाँ मेरे गौरी चौरी में बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, बहुत सुंदर सुंदर फूल आए हुए हैं इनके ऊपर। और इसी के बगल से जो है बहुत बड़ा प्लांट लगा हुआ है, ये देखिए मुसंडा का, ये भी पूरा पिंक कलर की बहुत सुंदर सुंदर फ्लावरिंग। यहाँ पर मैंने अपने जो पॉट में कुछ प्लांट अरेंज कर रखे हैं, ऊपर वाले में देखिए ये गेंदे लगा रखे हैं, जैसे नीचे जो है ये मेरे लगे हैं जरबेरा के प्लांट, जरबेरा में भी फ्लावरिंग हो रही है। ये देखिए कितना सुंदर येलो क्राइसेंथेमम खिला हुआ है। और साथ में देखिए नीचे पर हमारे सिनेरिया और ये सलाद पत्ता है। और ये देखिए ये भी बहुत सुंदर प्राइमला रोज है, अब जो है इन्हीं का सीजन है।
यहाँ मेरे बोगनबोलिया की बहुत सुंदर फूल खिले हुए हैं। महीनों से ये फूल ऐसे के ऐसे ही खिले हुए हैं ढेरों। अब कुछ समय बाद इनकी भी हम क्रोनिंग करेंगे, तब इसमें जो है अप्रैल में फ्लावरिंग होगी। यहाँ मेरे अधिकांश वो प्लांट रखे हैं जो मैंने खुद बनाए हैं, कुछ सीड से, कुछ कटिंग से, वो सब है। देखिए calendula वगैरह सब कितने सुंदर फ्लावरिंग कर रहे हैं और dahaliya में वर्ड्स आ गई हैं। यहाँ पर मेरा स्टैंड पर जो है सारे मेरे जो है छोटी छोटी टोकरियों में petunia हैं, पेंजी हैं, ये सारे प्लांट लगे हुए हैं। देखिए ये देखिए ये petunia, ये खूबसूरत पेंजी, और देखिए एक कलर ये है petunia का, और यहाँ देखिए फिर पेंजी आ गई हैं। ये देखिए petunia, पेंजी, बहुत सारे प्लांट हैं। यहाँ धूप आती है तो आने वाले मौसम की तैयारियां हैं। ये देखिए पॉपी कुछ दिन में फूल फ्लावरिंग पर आ जाएगी, पॉपी भी देखिए। और ये, ये अगले सीजन में जैसे हम इसके बाद ये सीजन ख़त्म होगा तो हमको इन्हीं की ज़रूरत पड़ने वाली है। पेंटाज वगैरह की कटिंग लगाई थी, सब लग गई हैं। यहाँ मेरे छोटे छोटे नर्सरी पॉट जो होते हैं, नर्सरी की जो थैलियाँ होती हैं, उनमें मैंने जो अपने petunia की सीडलिंग करी थी वो सारे प्लांट जो हैं रिपोर्ट कर दिए हैं, क्योंकि इनके लिए छोटे छोटे पॉट चाहिए होते हैं, तो यही बेहतरीन विकल्प होता है इसके लिए। और ये देखिए कितना सुंदर ये मेरा कलंचो चल रहा है। और ये देखिए ये मेरे को गिफ्ट में मिले हुए ये जेली बीन है, और ये देखिए मून स्टोन है, ये कितना सुंदर। यहाँ पर मेरी हैंगिंग बास्केट में दोस्तों ये सुंदर से देखिए, इसे कहते हैं स्ट्रिंग ऑफ नेकलेस कहते हैं, इस टाइप से इसका नाम होता है। इससे फ्लावरिंग भी होती हैं और जेट की भी तो एक जो है मैंने हैंगिंग बना रखी है। ये अरेबियन आईवी कहते हैं, ये भी बहुत सुंदर प्लांट होता है। ये है वाटरमेलन वाइन, ये भी हैंगिंग में लगी होती है। और ये मेरे हैंगिंग के प्लांटर हैं, देखिए सब इस तरह से लगी हुई है, दीवार पर लगे हुए हैं सारे के सारे। ये मेरा चांदनी का प्लांट पेड़ था, तो इसकी जो है विंटर में क्लोनिंग करके एक मेरे को प्लांट हैंग करने के लिए मिल गया है, तो इस पर भी मैंने बहुत सारे प्लांट अपने हैंग कर रखे हैं। ये देखिए स्टिंग ऑफ पल्स है, और यहाँ पर जो है इम्पेशन है, और ये देखिए कितनी सुंदर ये सिटम ग्रास है। देखिए गार्डन में लगा हुआ बहुत बड़ा तुलसी का प्लांट है, पर अब इसकी हम कोई केयर नहीं कर सकते क्योंकि इतने बड़े प्लांट को मैं कहाँ ढकूंगी, इसलिए ऐसे ही छोड़ रखा है। तो कुछ पत्ते गिरा रहा है, कुछ दिनों के बाद ये खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे। तो दोस्तों आज मैंने आपको अपने फ्रंट गार्डन में लगे हुए plants के बारे में बताया। उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।